गुलशन कुमार को म्यूजिक इंडस्ट्री का गॉडफादर कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। गुलशन कुमार ने अपने करियर में म्यूजिक के प्रचार प्रयार में जो योगदान दिया वो कोई भी व्यक्ति नहीं दे पाया। गुलशन कुमार गाने की तान और सुर सुनकर ही उसके हिट और फ्लॉप का टैग देने की दम रखते थे। आशिकी जैसे सुपरहिट म्यूजिक एल्बम को फिल्म की कहानी में पिरोकर करोड़ों रुपए कूट दिए थे। गुलशन कुमार ने एक ऐसी भी फिल्म बनाई थी जो कभी रिलीज तो नहीं हो पाई, फिर भी सुपरहिट रही थी। इस फिल्म का नाम था lal duppata malmal का और इसे रिलीज किया गया था साल उन्नीस सौ नवासी में। दरअसल साल उन्नीस सौ नवासी में गुलशन कुमार ने 10 गानों से सजा एक एल्बम तैयार किया था। इस एल्बम के गाने जबरदस्त थे। इन गानों को रिलीज से पहले ही गुलशन कुमार ने इसको लेकर एक फिल्म बनाने का फैसला लिया। इन गानों को एक एल्बम पर फिल्म की कहानी तैयार की गई। इन गानों को 80 के दशक के सुपरस्टार सिंगर्स अनुराधा पौडवाल, मोहम्मद अजीज, उदित नारायण और सुरेश वाडकर ने अपनी आवाज से सजाया था। क्या करते थे साजना तुम हमसे, lal duppata malmal का, सूनी सूनी अखियों में, रकीबों से हबीबों से जैसे गानों से सजी ये फिल्म रिलीज होने में कामयाब नहीं हो पाई। फिल्म रिलीज नहीं हुई, लेकिन फिल्म का एल्बम मार्केट में रिलीज कर दिया गया। जब फिल्म का एल्बम रिलीज हुआ तो रातों रात सुपरहिट हो गया। फिल्म के 10 के 10 गानों ने बाजार में धूम मचा दी, साथ ही फिल्म बिना रिलीज के ही बाजार में डीवीडी में बिकने लगी। फिल्म की कहानी भी लोगों को खूब पसंद आई, साथ ही गानों को भी लोगों ने खूब प्यार दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म बिना रिलीज के भी सुपरहिट रही थी। 75 लाख रुपए से बनी इस फिल्म ने करीब 2 करोड़ रुपयों से ज्यादा की कमाई कर सभी को चौंका दिया था। आज भी इस फिल्म के गाने और कहानी को लोग याद करते हैं। फिल्म के गाने आज भी सदाबहार गानों की लिस्ट में पहले नंबर पर आते हैं।